नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। हमारे YouTube channel Arvind Kumar official में आप सभी का स्वागत है। भारत में कितने ही लोग क्रिकेट प्रेमी हैं, ये बात किसी से छुपी नहीं है, ये बात बताने की जरूरत भी नहीं है। हमारे आसपास, हमारे घरों में, गली मोहल्लों के अंदर बच्चे न जाने कितने ही लोग क्रिकेट प्रेमी हैं और क्रिकेट को इतना पसंद करते हैं कि घर घर में खेला भी जाता है। एक वक्त था जब हमारे देश में हॉकी सबसे ज्यादा खेली जाती थी, उसी को हमारा राष्ट्रीय खेल बताया जाता था। लेकिन उस वक्त की सरकारों ने हमारे राष्ट्रीय खेल को ना चुनकर बल्कि क्रिकेट को एक ऐसा खेल बना दिया जिसे जिसे घर घर में पहुंचाया गया। और ये क्रिकेट क्योंकि सिर्फ और सिर्फ अंग्रेजों की देन थी, ये क्रिकेट क्योंकि कुछ ही देशों में खेला जाता था, इसलिए इसका नाम हमारे देश में सबसे ज्यादा लिया जाने लगा। कुछ देशों में खेला जाता था तो जाहिर है कुछ ही लोगों के साथ कंपटीशन होता था, ज्यादा देशों के साथ कंपटीशन नहीं होता था। अब कहीं ना कहीं इसे वर्ल्ड लेवल पर भी एक जगह मिलने लगी है। अभी अभी ओलंपिक जो हुआ वहां पर भी क्रिकेट का मैच खेला गया, पहली बार पहली बार खेला गया और हमारे भारत ने जीता भी। अब बात यह आती है कि क्रिकेट का खेल कहीं कोई राजनीति रूप तो नहीं ले रहा, क्योंकि राजनीतिक रूप ये बहुत सालों से ले रहा था, सिर्फ अब नहीं। लेकिन अब जो इसका मोड़ मुड़ा है वो कुछ ऐसे मुड़ता जा रहा है कि पॉलिटिकल तरीके से देखें तो वहां पर भी हमें इसके साइड इफेक्ट नजर आ रहे हैं। और यदि हम ये देखें कि हमारे कहीं सनातन को या हमारे भारत को ये छीण बीण करने की कोशिश तो नहीं कर रहा, तो वहां पर भी हमें इसके कहीं ना कहीं ऐसे तर्क नजर आ रहे हैं, कुछ ऐसे इसके रिजल्ट नजर आ रहे हैं। हमारे देश के अंदर क्रिकेट वर्ल्ड कप चल रहा है, पूरी दुनिया जानती है, बहुत से देशों के इसमें पार्टिसिपेट भी कर रहे हैं, हमारे देश में भी आ रहे हैं। पाकिस्तान का था श्रीलंका के साथ और वो हैदराबाद में खेला गया। अब जब उस वक्त मैच चल रहा था तो पाकिस्तान का एक क्रिकेटर है muhammad rizwan, जिसके पहले भी काफी सारे चर्चे हो चुके हैं इस बारे में कि वो खुलेआम हर जगह पर, चाहे वो किसी भी देश में जाए, वहां पर खुले में नमाज पढ़ते हुए नजर आते हैं हर बार। ये लगा लीजिए कि एक बार ये अमेरिका गए हुए थे, दो हज़ार जून दो हज़ार तेईस के अंदर ये अमेरिका गए हुए थे, वहां पर भी ये सड़क पर इन्होंने नमाज पढ़ी थी, तो वहां से ये चर्चा में हमेशा रहते ही हैं। अब इस बार जो मैच हो रहा था तब भी ये सिर्फ, अच्छा नमाज सिर्फ तभी पढ़ते हैं जब कहीं ना कहीं आपको इंडियन यानी कि जो भारतीय जो हिंदू है ना, वो इनको देख रहे हो अच्छे से, ये वहीं पर नमाज पढ़ते हैं जानबूझकर सबके सामने शो ऑफ करने के लिए। तो muhammad rizwan ने अब इस बार भी स्टेडियम के बीचों बीच सभी के सामने जानबूझकर नमाज पढ़ी।
चलो नमाज तक तो फिर भी ठीक था, कोई बात नहीं, लेकिन अब जो मोहम्मद रिजवान ने किया है, जिस पर पूरा भारत इन पर कहीं ना कहीं कटाक्ष कर रहा है, और खास तौर पे मैं ये कहूं कि हिंदू जो है कटाक्ष कर रहे हैं और मांग कर रहे हैं बी सी सी आई से कि आप पाकिस्तान के साथ या तो मैच रद्द करवाएं और रिजवान को वापस इसके देश भेजें। इन दरअसल इन्होंने एक ट्वीट किया है जिसमें इन्होंने साफ ये कहा है कि मेरी आज की जो जीत है वो मैं गाजा के मेरे जो वहां पर सहन कर रहे हैं लोग, वहां के जो मेरे भाई हैं, उनको मैं समर्पित करता हूं। यानी कि जितना भी यहाँ से फंडिंग मिलेगी, ये जो भी मिलेगी, ये गाजा पहुंचाने की बात करते हैं। और हम जानते हैं कि गाजा पर क्या हो रहा है, हमास ने किस तरीके से आतंकवादियों ने इजराइल पर हमला किया, वहां पर खुलेआम कत्लेआम किया, नरसंहार किया, वहां की बहू बेटियों के साथ दुष्कर्म किया, वहां के छोटे छोटे जो जन्मे बच्चे हैं, शिशु जिनको बोलते हैं हम, जो पालने में पलते हैं, उन बच्चों को बिहेडेड किया, यानी कि उनके गर्दन काट दिए गए, चालीस बच्चों को जला दिया गया। ये जो कांड किया है गाजा वालों ने, ये उनके साथ खड़े हैं, जिसके बाद इनको बहुत ज्यादा लोगों से ट्रोल किया जा रहा है। लेकिन इस सब के बावजूद पता नहीं बी सी सी आई को या फिर क्रिकेट वर्ल्ड कप को क्या प्रेम है इन पाकिस्तानियों से और ऐसे लोगों से जो खुलेआम तौर पर हमारे देश में आते हैं, हमारे देश का पैसा खाते हैं, हमें बार बार अपमानित करते हैं, उसके बाद भी बी सी सी आई इनको आने देता है, इनको जगह देता है। क्या पैसा ही उनके लिए सब कुछ है? लोगों की भावनाएं, हमारे देश के लोगों की भावनाएं, हमारे भारत के हिंदुओं की भावनाओं का कोई मोल नहीं। अभी तो हम मेजोरिटी के अंदर हैं, ज्यादा हैं संख्या में, तो हमारे साथ ये हो रहा है। सोचिए जब ये लोग, जब इनके जो देश, इनके जो प्रेमी हमारे देश में पल रहे हैं वो ज्यादा हो गए तो क्या होगा हमारे देश के अंदर। जब श्रीलंका के साथ पाकिस्तान का मैच चल रहा था तो आप मानेंगे नहीं, यकीन नहीं करेंगे, हैदराबाद के अंदर ये मैच चल रहा था और ग्राउंड पर नारेबाजी हो रही थी पाकिस्तान जिंदाबाद की। ऐसे पाकिस्तानी प्रेमी भरे पड़े हमारे देश के अंदर। क्या कहें इनको, देशद्रोह ना कहें, देशद्रोही ना कहें, गद्दार ना कहें इन लोगों को जो पाकिस्तान के नारे भारत में रहकर लगाते हैं। एक तरफ इजराइल के देशभक्त लोग हैं जो दूसरे देशों से आकर वापस आ रहे हैं अपने देश में ताकि अपने देश के साथ खड़े हो सके और युद्ध कर सके, जिन्होंने उनके देश को मिटाने की कोशिश की है। और एक तरफ हमारे भारतीय लोग हैं ऐसे गद्दार भरे हुए हैं। सिर्फ एक ही कौम है हमारे देश के अंदर जो पाकिस्तान का साथ अपना प्रेम दिखाती है।
Pakistan ने जो भी विभाजन के समय किया, यानी कि जब हमारे देश के अंदर विभाजन हुआ भारत का और पाकिस्तान उनको दे दिया गया, तब ये पूरी की पूरी कौम को जानबूझकर वहां नहीं भेजा गया। हमारे देश में जो हमारे देश के गद्दार हिंदू थे, ये दोनों जिन्ना, गांधी, नेहरू, ये जो लोग थे ना, राजनीतिक लोग थे, देश में उन लोगों को बसने दिया, जानबूझकर बसने दिया। मेवात के अंदर मेवाती प्रेमी जाग रहा था उनका, मेवात प्रेम जाग रहा था गांधी जी का, बसने दिया। और आज ये बीस करोड़ हो चुके हैं और आज इसी तरीके की हरकत फिर दोबारा कर रहे हैं जो उस वक्त उन्होंने की थी। आज फिर से वही चीज दिखा रहे हैं, कैसे इनका पाकिस्तान प्रेम जागता है, कैसे इनकी उम्मा प्रेम जागता है। सिर्फ एक इसलिए क्योंकि कौमी है, वो कौमी भाई हैं, सिर्फ इसलिए क्योंकि मियां भाई हैं और कुछ भी नहीं। पाकिस्तान या पाकिस्तान की बात नहीं है, बात इनकी सिर्फ इस्लाम की है कि ये इस्लामिक प्रेमी हैं उनके साथ, बस और कुछ नहीं। भले वो गलत करें भले वो सही करें, ये मियां भाई हैं, यही कहानी है। और इसीलिए पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे ही हमारे देश में रह के लगाते हैं, खाते हमारा है। ये देश हिंदुओं का था, हिंदुओं का है, ये कभी मुस्लिमों का नहीं था। जानबूझकर उनको हमारे सर पर थोपा गया और आज ऐसा थोपा बैठे हैं कि हमारे देश का ही खाकर और हमें ही गाली दे रहे हैं। आज नौ राज्यों के अंदर मेजोरिटी होने वाली है इनकी, हो चुकी है। मैं तो ये कहूंगी केरला के अंदर देख लीजिए, छियासी पचासी परसेंट हो चुके हैं ये लोग, ऐसी मेजोरिटी बना रहे हैं। इससे पहले भी जब पाकिस्तान का भारत के साथ मैच था तब भी कुछ ऐसा ही हुआ था। भारत मैच जीत गया था और पाकिस्तान के कुछ आतंकवादियों ने हमारे देश के चार ऑफिसर, चार जवानों को मार डाला था। अनंतनाग की बात है, अनंतनाग पर उन चार जवानों को मार डाला था। उसके बाद भी लोगों ने बहुत डिमांड की थी कि किसी भी तरीके से पाकिस्तान के साथ अब भारत का मैच नहीं होना चाहिए। इतना सब कुछ कहने के बावजूद न जाने क्यों हम हिंदुओं की पुकार कानों में नहीं पड़ रही है, इन पॉलिटिकल धारियों की, इन सत्ताधारियों के कानों में क्यों नहीं पड़ रही है? क्या पैसा ही सब कुछ होता है? क्या पैसा ही इनके लिए भगवान है? क्या अगर ये सत्ता की ही बात है या किसी तरह की पॉलिटिक्स है या पैसों की ही बात है, तो क्या भारत में बैठे हुए काम करने वाले हिंदू या फिर अमीर हिंदू या जितने भी यहाँ पर पैसा अपना टैक्स दे रहे हैं, क्या वो कम देते हैं? क्या बाकियों के साथ जब मैच होता है, चाहे वो श्रीलंका हो चाहे वो कोई और देश हो, जब भी मैच होता है, ऑस्ट्रेलिया हो, कहीं पे भी, क्या तब हम लोग जो पैसा लगाते हैं, टिकट खरीदते हैं, क्या उसमें कमाई कम होती है जो सिर्फ एक पाकिस्तान और भारत के मैच पर ही निर्भर है? यदि लोगों ने बायकॉट करना शुरू कर दिया तब बी सी सी आई क्या करेगा? तब उसकी पैसा की जो कमाई है वो कम नहीं होगी, तब उसकी वो जो रैंकिंग है वो कम नहीं होगी। लगता है अब लोगों को ही जागना होगा और लोगों को ही हर कीमत पे बी सी सी आई को सबक सिखाना होगा। यही एक तरीका है जिससे हम इन्हें सबक सिखाकर और इस मैच को रद्द करवा सकते हैं। सिर्फ अब की बात नहीं है, आगे आने वाले टाइम के लिए भी। हम जानते हैं पाकिस्तान हमारा दुश्मन है, उसको खत्म करना है या उसकी सोच को या उसके जो मियां भाई हमारे देश में पल रहे हैं, जो नाग हमारे देश में पल रहे हैं, यदि उनको किसी तरीके से हराना है तो एक ही तरीका है, इस मैच को और पाकिस्तान के साथ जितने भी हमारे कारोबार हैं सबको फिनिश करना चाहिए। और ये सरकार तक आवाज पहुंचाएंगे आप लोग, क्योंकि आप लोग अगर किसी तरह से बाइकआउट करेंगे, गवर्नमेंट को टैग करेंगे, तभी बात बनेगी, नहीं तो चाहे कोई मर्जी आ जाए, इस बी सी सी आई का हेड हो या बी सी सी आई खुद पूरी की पूरी क्रिकेट टीम हो, ये कभी हमारी बात नहीं सुनेगी यदि आप लोग जागृत नहीं होंगे, यदि आप लोग उस मैच को देखेंगे, यदि आप व्यूअरशिप देंगे, यदि आप टिकट खरीदेंगे, तभी ये करते हैं ऐसा। क्या हमारे जवानों की जो मौत है उनका कोई मोल नहीं? ये सब आप पर निर्भर है। मैं आप सबसे प्रार्थना करती हूं इस बार जागिए। मैं आप सबसे प्रार्थना करती हूं कि जागिए हिंदू, अपनी मेजोरिटी की ताकत दिखाइए। बी सी सी आई को ये बताइए कि यदि वो पाकिस्तान के साथ किसी तरह का मैच रखते हैं तो वो गलत कर रहे हैं, क्योंकि इसमें हमारे जवानों की भी मौत जो हुई उनकी हुई, जो उनको उन, मारा गया, उसका बदला भी पूरा नहीं होता। यदि आप सिर्फ एक मैच रद्द करेंगे तब भी हम कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ अपना बदला उतार सकते हैं। बाकी तो भारतीय सेना कर ही रही है, और सिर्फ सेना का ही फर्ज नहीं है कि वो पाकिस्तान के साथ युद्ध करती फिरे। वो पाकिस्तान के साथ युद्ध लड़ रहे हैं, जवान लड़ रहे हैं, लेकिन हमारे देश के अंदर पाकिस्तान प्रेम जाग रहा है। क्या फायदा उस पाकिस्तान के साथ युद्ध करने का? फिर तो वो युद्ध ना ही करें वो जवान, क्या जरूरत है उन्हें युद्ध करने की जब देश में ही इतना प्रेम जाग रहा है उनके साथ। वो क्यों मरे सरहद के ऊपर? आप सबके पास अगर इस चीज का कोई जवाब हो तो कमेंट में अपने विचार जरूर प्रकट कीजिएगा। यदि आप भी चाहते हैं कि बी सी सी आई कोई स्ट्रिक्ट एक्शन ले तो वो सिर्फ आपके हाथ में है। इस पर आपकी जो भी प्रतिक्रिया हो कृपया करके कमेंट में अपने विचार जरूर प्रकट कीजिएगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद। जय श्री राम।